दिल्ली जैसे इलाकों में सौ से डेढ़ सौ से ज़्यादा कोचिंग संस्थान हैं और इनके अपने ही पैक हैं। एयरटेल, वोडाफोन की तरह इनका अपना स्टडी प्लान होता है, इनकी अपनी ही वैलिडिटी भी होती है। हम छोटे जगह से बिलोंग करने वाले बच्चों के पास कुछ हो न हो, मेहनत करने की पूरी क्षमता होती है। मैंने अपने पहले ही अटैम्प्ट में S S C C G L clear किया है और मुझे एक्साइज इंस्पेक्टर की पोस्ट मिली है। सबसे पहले मैं आप सबसे पूछना चाहता हूँ कि आप में से कितने लोग गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हैं। दूसरी बात ये पूछना चाहता हूँ कि इसमें से आप लोग में से कितने सारे लोग कोचिंग ज्वाइन किए हुए हैं? शायद आप लोग में से बहुत सारे हाँ ही बोलेंगे। आप कहीं भी रहते होंगे, जैसे आप दिल्ली में ही देखिए, सौ से ज़्यादा कोचिंग संस्थान हैं और सबकी अपनी एक स्टडी प्लान है। जैसे एयरटेल जियो की अपनी प्लान होती है, इनकी भी अपनी स्टडी प्लान होती है, वैलिडिटी होती है। तो जो लोग कोचिंग ज्वाइन किए होंगे उन्हें पता ही होगा कि किस तरह के ये प्लान बनाते हैं। खैर, मेरा नाम अमन कुमार है, मैं बिहार के बड़े ही छोटे जगह मधेपुरा जिला से बिलोंग करता हूँ। मैं कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट नहीं हूँ। मेरे पापा कॉन्ट्रैक्ट बेस बेस्ड पे शिक्षा की नौकरी करते थे, उसी में घर का सारा खर्चा उठाना पड़ता था उनको, और ऊपर से मेरी और मेरे छोटे भाई की पढ़ाई का अलग से बर्डन होता था। बाद में उनकी नौकरी भी चली गई। वो समय काफ़ी हम लोग के लिए डिफ़िकल्ट था। एक समय ऐसा था कि हम लोग की पढ़ाई छोड़ने की नौबत भी आ गई थी, बट पापा ने हम लोग को हिम्मत दिखाया, बोले कि नहीं नहीं, तुम लोग को पढ़ाई करनी है। तो उन्होंने अपनी कुछ ज़मीन गिरवी रख दी और हम लोग को पढ़ाया। मैंने इंजीनियरिंग किया, काफ़ी अच्छे नंबर से मैंने पास किया इंजीनियरिंग, लेकिन प्राइवेट जॉब में मेरा इंटरेस्ट नहीं होने के कारण मैंने गवर्नमेंट जॉब क्रैक करने का ठान लिया और मैंने खुद से सेल्फ स्टडी किया, क्योंकि पैसे की दिक्कत थी तो मैंने सेल्फ स्टडी पे पूरा फोकस किया। जैसे कि आपको जान के आश्चर्य होगा कि मैंने कोई कोचिंग भी नहीं लिया और पहले ही अटैम्प्ट मेरा एक्साइज इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए सिलेक्शन हुआ है। तो मैंने जो रणनीति अपनाई थी अपने प्रिपरेशन के लिए, वही आप लोगों के समक्ष आज मैं रखना चाहूँगा, ताकि आप लोगों से जो बहुत लोग ऐसे होंगे जिनका financial background, educational background weak होगा, तो उनको थोड़ी मोटिवेशन मिले और वो भी क्रैक कर सके। क्योंकि मेरा भी एजुकेशनल बैकग्राउंड, मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा हूँ और फाइनेंशियल बैकग्राउंड तो आपको बता ही चुका हूँ कि उतनी अच्छी नहीं थी कि मैं कोचिंग ले सकता था। तो मैंने कुछ रणनीति बनाई थी तैयारी करने से पहले, और वही रणनीति मैं आज आप लोगों को बताऊँगा कि मैंने क्या-क्या अमल किया था। पहला ये था कि फोकस, आपको फोकस रखना है। जैसे कि आपने S S S C G L का फॉर्म भर दिया है, तो अब आपको ये सोचना है कि मुझे अब दूसरा एग्ज़ाम, चाहे रेलवे, बैंक, कोई भी हो, उस पर आपको दिमाग नहीं लगाना है। इससे क्या होगा, आप डाइवर्ट होंगे। तो इससे बेहतर है कि आप S S C C L का आप जब भी फॉर्म आए आप भरें तो आप पूरी तरह से फोकस रहे। छः सात महीने जब तक इसका फाइनल रिजल्ट नहीं आएगा, आप सिर्फ S S C C G L के जॉब के बारे में सोचिए। आपका एक मतलब पर्पस क्लियर होना चाहिए कि आपको क्यों चाहिए S S C C G L का जॉब, तो आप पूरी तरह से फोकस्ड रहे। दूसरा बात यह है कि डिसिप्लिन, डिसिप्लिन का मतलब है कि आपको सात आठ महीने आपको कंटिन्यूसली सात से आठ घंटा पर डे पढ़ाई करनी है। आप मस्ती करें, खेले कूदे, लेकिन आपको एक ठान लीजिए कि मुझे सात से आठ घंटे एटलीस्ट पर डे पढ़ना ही पढ़ना है, इसमें आप कोई समझौता नहीं कर सकते हैं। तो आपको डिसिप्लिन सात आठ मंथ तक पूरा फॉलो करना पड़ेगा।
आप प्री होने से पहले तीन महीने एटलीस्ट पहले से स्टार्ट कर दें प्रिपरेशन, और दो तीन महीने मेंस के लिए आपके मिलते हैं प्री और मेंस के बीच में, और एक दो महीने फिर टायर थ्री का होता है। तो आप सात से आठ महीने सात आठ घंटे की पढ़ाई करें। ये आपको मतलब डिसिप्लिन पूरा कंसिस्टेंट रहना है सात से आठ मंथ। तीसरा है पॉजिटिव एटीट्यूड। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो आपको निगेटिव बातों बोलेंगे, जो एसएससी में तो स्कैम है, करप्शन है, सिलेक्शन नहीं होता है, दो तीन साल लगते हैं। तो आप उन लोगों से दूर रहे। आप एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करें अपने आसपास, ऐसे लोगों से जुड़े जो आपको मोटिवेट करे। पॉजिटिव मतलब आपको एक एनवायरनमेंट मिलेगा तो आपका एनर्जी लेवल और बढ़ते जाएगा, आपका पोटेंशियल बढ़ेगा, आप मतलब लगेगा कि नहीं मैं कर सकता हूँ, तो आप उन लोगों से जुड़े रहें। चौथा पॉइंट है कि आजकल ऑनलाइन का ज़माना है, डिस्ट्रैक्शन ऐसा ही बहुत सारा है, तो आप फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम ये सब ग्रुप में ऐड ना हो। आपको लगेगा कि मैं इस दो तीन ग्रुप में ऐड हो जाता हूँ अब तो मेरा सिलेक्शन पक्का है, लेकिन आप जब रिजल्ट आएगा तब आपको अफसोस होगा कि नहीं मैंने तो बहुत सारा टाइम गॉसिपिंग में वेस्ट कर दिया। तो इसलिए मैं आपको अभी बता देता हूँ कि आप ग्रुप में ऐड ना हो, एक दो फ्रेंड आप रखें जो हम इन्फॉर्मेशन आपको कहीं से मिलते रहे, और या एसएससी की वेबसाइट पे आप जाके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, लेकिन ग्रुप में ऐड मत हो, आपका गॉसिपिंग में काफ़ी सारा टाइम वेस्ट होगा, तो आप ग्रुप से दूर रहे। पाँचवा पॉइंट है कि SSC CGL में आपका चार टायर टीयर होता है। टायर वन आपका pre, tier two mains, tier three descriptive, tier four CPT और टाइपिंग वगैरह होता है। तो SSC CGL का एग्ज़ाम एक समझिए क्रिकेट के टेस्ट मैच की तरह है, आपको हर सेशन में अच्छा खेलना है। हर सेशन में अच्छा खेलना है मतलब कि अगर आप टायर वन में अच्छा स्कोर कर दिए 180, 170, तो आप ये सोच के मत बैठे कि मैंने तो बहुत अच्छा स्कोर कर दिया है टायर वन में और टायर टू में तो मेरा ऐसा ही हो जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है, कंपटीशन बहुत ही टफ है, रूथलेस कंपटीशन समझिए। अब बीस लाख पच्चीस लाख बच्चे हैं तो आपको वहाँ कम्पीट करना है, तो आपको रूथलेसली पढ़ाई करना है, इसलिए मैंने डिसिप्लिन की बात किया था। तो आपको हर मतलब टायर वन पे, आप जैसे टायर वन है तो आप टायर वन जब तक चलेगा टायर वन पे आप पूरा फोकस रखें, सारे सब्जेक्ट पे टायर वन में जो भी हैं, मैथ्स, English, रीजनिंग, जीके। फिर टायर टू का जब आएगा टायर वन के बाद तो आप टायर टू पे पूरा फोकस कर दे। फिर टायर टू जब हो जाएगा तो फिर आप टायर थ्री पे फोकस करें। तो इस तरह से आपको मतलब हर टायर पे फोकस करना है। ये नहीं कि आप एक में टायर टू में अच्छा हो गया, टायर वन में अच्छा हो गया तो आप जाके बैठ गए, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही टफ है, तो आपको हर लेवल पे मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये पाँच पॉइंट आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, और मैं तो बोलूँगा जो सेल्फ स्टडी बेस्ट तरीका है आज के मतलब ज़माने में, क्योंकि आपको अगर गाइड के लिए चाहिए तो यूट्यूब पे आपको कुछ चैनल मिल जाएंगे जहाँ आपको थोड़ा बहुत गाइडेंस मिल सकता है, कहीं कुछ प्रॉब्लम होगी तो। क्योंकि coaching में आप पाँच छः महीने आपका वेस्ट होगा, मैं तो यही बोलूँगा पाँच छः महीने, और पैसे ऊपर से वेस्ट होंगे, और जब आपका कोर्स ख़त्म हो जाएगा तब आपको पता चलेगा इतना तो मैं भी जानता था। तो आप सेल्फ स्टडी करें और जो मैंने पांच चीज़ें बताई इस पर आप अमल करें तो आपका सिलेक्शन फाइनल पक्का हो जाएगा। और अंत में मैं यही बोलूँगा कि जो जो लोग फाइनेंशियल वीक बैकग्राउंड से हैं, एजुकेशनल वीक बैकग्राउंड से हैं, हिंदी मीडियम से पढ़ाई किए हैं, रीजनल लैंग्वेज से पढ़ाई किए हैं, तो वो हताश नहीं हो।
कि 20 लाख 25 लाख बच्चे फॉर्म भर रहे हैं तो मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। ऐसा मतलब सोचिएगा तो फिर आपका एनर्जी लेवल वो डाउन होते जाएगा। आपको ऑल इंडिया लेवल पे कम्पीट करना है, जब ऑल इंडिया लेवल पे आपको कम्पीट करना है तो ये सब आप एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते हैं। आपको मेहनत करनी है और मेहनत करेंगे तो आप सफल होंगे। आज मैं भी सेलेक्ट हुआ हूँ तो कल आप भी सेलेक्ट होंगे। तो मेहनत आप करिए और अपने आप पे विश्वास रखिए और ये सब एक्सक्यूज़ मत दीजिए कि मैं तो हिंदी में मीडियम बैकग्राउंड से हूँ, फाइनेंशियल मेरा कंडीशन अच्छा नहीं है, और ये सब बातें आप दूसरे से ज़्यादा शेयर भी नहीं करिए। अगर आप ये सब बातें दूसरे से ज़्यादा शेयर करेंगे तो आपको सिंपैथी दिखाएंगे, आप दया के पात्र बनेंगे। और जब आपको सिंपैथी मिलेगा तो आपको कुछ करने के अंदर से जो आग रहती है ना वो मतलब धीरे धीरे ख़त्म होते जाती है। तो आप ये सब बातें दूसरों से शेयर नहीं करें, आप सफल होइए, सफलता के बाद आपका सब लोग मतलब वाहवाही करेंगे। तो आप ये सब बात दूसरों को ना बोले कि मेरा फाइनेंशियल बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, एजुकेशनल बैकग्राउंड अच्छा नहीं है। बस मेहनत करें और सात से आठ महीने आप जम के पढ़ाई करें तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट मिल सके। और रेड बटन वो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें इस चैनल को।